जिस तरह से हर्याना के अंदर हज्जारों लोख अंदे ओने की कगार पर आगे और वो अंदे ओने की कगार पर इसलिए आए हैं कि ये जो सरकार हैं और ये जो चोकीदार हैं इन्होंने अपनी चोकीदारी डंग से नहीं की पूरी दुनिया में इस तरह का मामला नहीं आया होगा कि हजारों लोग जो अंदे ओने वारे हैं अर्याना के अंदर क्योंकि अभी तो कुछ ही लोग आए हैं होस्पिटलों में और उसका जो कारण बताया जा रहा है डाक्टर बता रहे हैं कि उसमें जो दवाई थी वो दव दवाई किसने परचेज की उस दवाई के लिए पूरे अर्याणा में बाठने के लिए सरकार के किन लोगों को कमीशन दिया गया कितना कमीशन दिया गया क्योंकि एक आदमी की भी आख इतनी महत्वपूर्ण होती है यहां पे तो हजारों लोग अंदे होने के कारणे हैं त जितने भी हैं चोकेदार हैं इस सरकार में जितने भी चोकेदार हैं इनकी सब की एक एक आख ली जाए और उन लोगों को वो आख चड़वाई जाए क्योंकि जिस तरह से लोग अंदे होने की उस पे हैं यह मुझे लगता है कि दुनिया का एक पहली ऐसी गटना होई है और इसको सरकार कंभीरता से नहीं ले रही है लेकिन आमादमी पार्टी यह निवेदर करना चाहती है चोकीदार मनोरलाल से इस पूरे मामले की जाच करवाई जाए मुआउजा दिया जाए और जितने भी चोकेदार है वो अपनी आखें डोनेट करें के आख डोनेट करें ताक कि जो लोग आ रहे हैं क्योंकि करीब अभी 400-500 तो अभी रिपोर्ट आ रही है कि अलग अलग जगे आ रहे हैं हजारों लोगों ने ऑपरेशन करवाई हैं तो वो तो इसका मतलब जो हजारों लोग है अभी तो जो मेडिया के माध्यम से चीज़ें आ रही हैं अभी तो वह से कम दो लोगों को तो मिलेगी और जितने भी अरियाना के अंदर चोगिदार हैं वीजेपी सरकार में यह सारे के सारे चोगिदार एक यह कांख डोनेट करना है अपनी कि